तो दोस्तों, आम पापड़ तो बन गया, सूख भी गया, लेकिन इसे निकालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और अच्छे से ना निकलने की वजह से कभी-कभी ये टूट भी जाता है। तो क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? कमेंट में ज़रूर बताइए और इस ट्रिक के लिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले आम को पीस लेना है, इसे कढ़ाई में डालना है और डालेंगे शक्कर। शक्कर डालकर 10 मिनट के लिए पका लीजिए। अब लेना है प्लेट और प्लेट में तेल घी कुछ नहीं लगाना है। जी हाँ दोस्तों, तो निकलेगा कैसे, यही तो ट्रिक है। तो यहाँ पर हमने इको बैग का पेपर ले लिया है, इसे अच्छे से प्लेट पे अरेंज करना है और जो हमने आम रस पकाया है उसे डालकर अच्छे से फैलाकर एक दिन के धूप में सुखा देना है। अब दूसरे दिन देखिए, बिना कोई टेंशन, बिना कोई परेशानी के ये आम पापड़ निकल जाता है एक ही सेकेंड में। और अब इसे कट कीजिए, इसके रोल या इसके पीसेस बनाकर एंजॉय कीजिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।